महत्तपूर्ण विशय की चर्चा करने से पहले मैं कहना चाहूंगा दराजपूताना रेव्यू करन सिंग राजपूत के वीडियोज को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें धन्यवाद आज एक महत्तपूर्ण विशय पर चर्चा करेंगे, भारती शंस्कृती की विशेश्टाएं भारत एक शंस्कृती परधान देश माना जाता है, किसी भी देश या समास के लिए शंस्कृती आत्मा होती है भारती शंस्कृती काफी पुरातन है, हरपपा और मोहन जोदोडो की खुदाई बत्तिस सौ इसा पुर्व बताई जाती है, जो बावन सौ वर्स पुरानी है इसके अतिरिक्त भारत देश में न पाशान युग में कुछ ऐसे अवशेश मिले हैं, जो भारती शंस्कृती पुरातन की और ले जाती है भारती शंस्कृती हमें बहुत कुछ सिखलाती है, या हमें शामाजिक, शांस्कृतिक, आर्थिक, राजनेतिक कारकों से जोड़ती है अगर आर्थिक कारकों की बात करते हैं, तो मा लक्ष्मी इसका शरूप माना जाता है अगर शांस्कृतिक और विद्या के बारे में चर्चा करते हैं, तो मा शौर्षती इसका शरूप माना जाता है अगर किसी कार्ज की शुरुवात करते हैं, तो भगवान गनेश की पूजा शर्पर्थम होती है, जो भारती शंस्कृति में पाया जाता है इसके अत्रिक्थ, जन, पालन पोशन और शंगहार, बर्मा, विश्नु और महेश के द्वारा शंपन्न होता है, जो भारती शंस्कृति में पाया जाता है जैसा की, श्वामी विवेकानन्द जी ने कहा था, कि भारती शंस्कृति अमर है और हमेशा अमर रहेगी इसे पानी भिगा नहीं शक्ता, अगनी जला नहीं शक्ता और हवा उला नहीं शक्ता इस तरह से कहा जाए तो भारती शंस्कृति अपने आप में महत्पुर्ण अस्थान रखता है यह हमें बच्चों को प्यार और बड़ों को आदर शिखाता है जो सिक्छा से जोडता है और इस तरह से कहा जाए तो भारती शंस्कृति महत्पुर्ण है अंत में मैं आप से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा इस महत्पुर्ण व्यूज को लाइक करें सब्सक्राइब करें और शेर करें धन्यवाद